paytm पेमेंट बैंक पर आरबीआई के एक्शन के बाद paytm को काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। नमस्कार, मैं दीति फौजदार, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari media. Paytm के शेयर्स में लगातार गिरावट देखने को भी मिल रही है। आज भी दोपहर करीब एक बजे paytm का शेयर पांच फीसदी गिरावट के साथ तीन सौ पच्चीस पॉइंट पांच रुपए पर कारोबार करते हुए नजर आया। पिछले पांच दिनों में paytm का शेयर तेईस फीसदी से ज्यादा लुढ़क चुका है। पिछले एक महीने में इनमें से तीन सौ नवासी अंकों से ज्यादा की गिरावट भी नजर आई है। इस शेयर में निवेश करने वाले हर दिन काफी नुकसान उठा रहे हैं। paytm में जहां भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है, वहीं कई दूसरी कंपनियां भी इसका फायदा उठा रही हैं। paytm के ग्राहक बड़ी संख्या से दूसरे प्लेटफॉर्म पर स्विच कर रहे हैं। वहीं आने वाले दिनों में और ग्राहक paytm को छोड़ सकते हैं। किराना क्लब के आंकड़ों के मुताबिक paytm का इस्तेमाल करने वाले आस पड़ोस के करीब बयालीस फीसदी किराना सेलर्स अन्य पेमेंट ऐप पर स्विच कर रहे हैं। वहीं अन्य बीस प्रतिशत किराना स्टोर्स पर देखा देखी ऐसा करने का योजना बना रहे हैं। किराना क्लब के अध्ययन में ये भी बात की गई कि इसके नेटवर्क में देश भर के अठारह लाख किराना स्टोर्स हैं। बड़े पैमाने पर भी स्विच तब हुआ जब paytm ने अपने ऐप के जरिए यूजर्स को भरोसा दिलाया कि ऐप उनतीस फरवरी के बाद भी सामान्य रूप से काम करते रहेगा। paytm पेमेंट बैंक पर पाबंदी से मोबीक्विक, भारत पे, फोन पे, गूगल पे जैसे प्लेटफॉर्म्स को काफी फायदा हुआ है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बीस फीसदी और किराना स्टोर्स कस्टमर्स इस प्लेटफॉर्म पर जुड़ चुके हैं। किराना स्टोर्स में paytm का मार्केट शेयर करीब उनसठ फीसदी रहा है। जिन बाकी प्लेटफॉर्म्स पर paytm के किराना स्टोर कस्टमर स्विच करते हुए नजर आ रहे हैं, उनमें से पचास फीसदी फोन पे से जुड़े हुए हैं, वहीं करीब तीस फीसदी गूगल पे और दस फीसदी भारत पे के साथ जुड़ चुके हैं। इन प्लेटफॉर्म्स पर नए मर्चेंट खातों की संख्या भी तेजी से बढ़ती हुई नजर आ रही है। इधर शेयर्स में गिरावट के चलते paytm की मार्केट कैपिटल भी तेजी से कम हो रही है और साथ ही paytm पेमेंट बैंक की सर्विसेज उनतीस फरवरी को रोक लगा दी जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari media के साथ। धन्यवाद।